पूजा अधूरा रहे जाएगा बली चड़ा सकता है लालू वो पहले ये काम बहुत करता था जल्दी उसे बुला के लाओ ठीक है राठोट जी नहीं नहीं मुझे ये काम नहीं होगा नहीं करोगे तो देवी का पुजा तो अधुरा रह जाएगा चलो नहीं जाओगे तो देवी स्राब दे देगी इस गाओं को जो होना है होने दो बच्पन में ये काम बहुत क्या है अब नहीं करूँगा मा का पुजा है मना नहीं करते है हाँ जाओ बेटा जाओ नहीं तो पुजा अधुला रह जाएगा ठीक है आप की बात ही मान लेता हूँ अपने पीता के आदेश को मना ना करते हुए लालू चला गया राठोर के घर बली चड़ाने के लिए मुझे खून चाहिए खून मुझे और बली देना है बकड़ी लाओ और बकड़ी नहीं है बेटा है तो ही बली चाहती है बकड़ी नहीं है मैं नहीं मानूगा मेरे सर पे खून सवार है बकड़ी लाओ बकड़ी बनना मेरे समने जो आएगा उसे में नर्वली चड़ा दूगा मा मा जाए मा काली क्या हो गया भी समझ में नहीं हा रहे आप लोगों कुछी मानने आ रहे राठोर और पुरोहीत कहा है बुला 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 बागो बागो बच्चे आओ बच्चे आओ चलो अब मैं तुम्हारा बली दूँगा ललू बच्चे सांथो जा सांथो के देख मैं इनसान हो बकारे नहीं हो उस अब मैं कुछ नहीं जानता मा की आदेस है चलो अब मैं तुम्हारी बली चड़ाओंगा चलो चलो नहीं बेटा ये मा की आदेस नहीं हो सकती है मा तो जगत चन्नी है माहा किसे कहते है जानते हो तुम दोबारा मुझे बुलाओगे बकडी बली चड़ाने के लिए मैं अज मधर अणी के सामने कसन खाता हूँ आफ से बली कभी नही चराऊंगा ठीक है आफ जोड के कहता हूँ बेटा कभी नहीं कभी नहीं अच्छा ठीक है, क्यों मैं छोड़ दिया, मगर पुजारी को बुलाओ, पुजारी कहा है, बुलाओ, बुलाओ पुजारी को हाँ, हम लोगो को मरेगा, बागो यांसे, बागो, बागो, बागो सहतर लड़के मुसे मज़ा कर रहा था, हाँ, तुझे मैं चलूँगा नहीं, मेर मतारानी का सामने पति क्या करता हूँ, कल सुबाचा के उसके पिता के पास, बोलूँगा और मार की लागो नहीं, तो मेरा नाम राठोर नहीं लेकिन राठोर लालू को मार नहीं खिला पाया, क्योंकि वो सुबा सुबा उटके न जाने कहां चला गया था, साथ आड़ दिन उसका अता पता नहीं चला, लेकिन एक दिन राठोर की घर गया, शाम को, और माफी मांगा, और अपने घर वापिस गया, और उसके पिता, सारी नाराजगी भूल कर उसे अपने घर में बिठा लिये, और उस दिन से राठोर की घर बली चड़ना बंध हो गया, महामंत्री, हमारे राज्य का अवस्ता कैसा है, सारे प्रजा सुख शांती से हैं न, आप एकदम निश्चिंद रहें महाराज, आपके प्रजा, आपके आशिरवाज से सुख और शांती से अपना जीवन व्यतीत कर रहे हैं, इसलिए राज्य के सारे प्रजा आपके नाम के जैजेकार कर रहे हैं, मैं भी यही मानता हूँ, मेरी तरह नियाई विचार करने वाला राजा इस पिर्थवी पे और कोई नहीं है, कोई नहीं है, क्या गोबाल तुहारा क्या राय है, सावित कर दूँ कि पिर्थवी पर आप अकेले नहीं हैं नियाई विचार करने के लिए, और भी नियाई विचारक हैं, विविन राज्यों में वि विविन प्रकार के अलग-अलग नियाई विचारक है, तो ठीक है, अगर तुम सावित कर सकोगे, तो मैं तुमें अपने 500 तो एकड़ जमीन मैं तुम्हें उपहार में देदूँगा गोपाल थीक है महाराड, महाराड, मेरी एक बिंति है, ठीक है बताओ, क्या बिंति है? मैं जीवण में जितना भी अन्याय क्यों न करूँ, मैं यह चाहता हूँ अन्त में मेरा मन लायक विचारक आकर मेरा विचार करें ठीक है वैसा ही होगा देख रहे हैं कविरत ने पेड में कितने सुन्दर आम हुए हैं रुकिए एक पत्थर मार कर दो चार तोड़ता हूँ अधेश महाराज जल्दी वैद को बुलाओ पता लगाओ और यह पत्थर किसने मारा है और उसे बंदी बनाकर राजस्था में लाओ जैसी आग्या महाराज वाँ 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 बिश्वास किजे महाराज मैं जान बचकर पत्थर नहीं मारा हूँ तेने होंगे दस हजार मुद्राएं महाराज कुछ दिन पहले आप मेरी एक विंती मंजूर किये थे याद है ना याद है मुझे तो बताओ किस से तुम अपना विचार करवाना चाहते हो अपने नगर में राम और श्याम दो कुमार रहते हैं मैं चाहता हूँ वही दोनों मेरा विचार कर ठीक है वही होगा महाराज मेरे इसाफ से राज परिवार में जान भुचकत जो दुरुगतना की गई है उसके लिए गोपाल को अर्थ दंड देना यही उचीत बिचार होगा महाराज दंड में डेर सो स्वर मुद्राएं देने होगे नहीं नहीं गोपाल कर तो अपना घर परिवार भी है उतना श्वर मुद्राएं देगा तो वह खुद मरी जाएगा वह पचाश्वर मुद्राएं देगा तो उचीत होगा जए महाराज हाँ ठीक बोल रहे हो तों महराज मैं भी राम की बात से सहमत हूँ गोपाल से पचास स्वर मुद्राएं लिया जाए किवल पचास स्वर मुद्राएं दंड में न्याय के नाम पे ये अन्याय है महराज ये अन्याय नहीं यही न्याय विचार है वो कैसे महाराड राम श्याम गरीब कुमार और दोनों सीधा साधा है इसलिए वे दोनों दूसरों के तकलीब को अपनी दुख तकलीब सबस्ते हैं इन दोनों के विजार के अनुसार मेरा दंड पचासवर मुत्राएं हुआ कूसरी तरफ हमारे महामंत्री बहुत पैसे वाले हैं हमारे महामंत्री राज में कूबुधी लगाते मनुष्र के दुख तकलीब को तो भूली गये हैं और क्या कहूं महाराज इनके बारे में इसलिए महामंत्री तस हजार स्वण मुत्राय दन रखे थे अगर मैं नहीं दे पाता तो वो मुझे ले जाकर काल कोट्री में डाल देते महराज क्या हुआ महराज आप मेरी बात समझे महराज मैं तो आपको पहले ही बोला था अलग अलग जगों में अलग अलग विचार होते हैं तुम्हारा विचार बिलकुल सही है तुम्हारा उपहार मैं तुम्हें कुछ दिनों में ही दे दूँगा गोपाल ठीक है महराज कैसी आपक लालू एक छोटी से हिंदी स्कूल में बढ़ता था ओ मनिश्यों को डराता था दमकाता था ना जाने कितनी जरारत करता था सावन का महीना एक दिन शाम को हलकी हलकी बारिस हो रही थी सैतान लड़का लालू कहां गया लालू ए लालू लालू नहीं अब नहीं चिलाया जाता कोई है कहां है आओ जल्दी आओ मझे सापने काट लिया और बड़की शाप ठी अश्री नहीं सैतान लड़का तुझे पकड़ूंगी तो बताओंगी रहू देखिए मैं सही बात के रही हूँ उसके लिए आप कोई मास्टर देखिए क्यों उसकी शरारत से तो मैं परसान हो गई हूँ आप कुछ कीजिए उसी नकली शाप देखके मैं डर गई थी और मेरे पैर मुचक गए थे मैं अभी तक सैसे चल नहीं पा रही हूँ पैर में इ उसी साल में उसके लिए टिचर रख दूंगा उससे पहले नहीं उस दिन थो लालू अपने पीता जी के वज़े से माश्टर जी के होच से बच गया लेकिन मन ही मन में अपने मा के उपर गुण सा था इधर अपने बकील की तरक्की के वज़े से लालू के पिता तिन तल्ला बिल्डिंग बना लिए एक दिन लालू की माँ का गुरु देव आया उनका तिन तल्ला बिल्डिंग को देखने उसी दिन अचानक बारिस बड़ी ही तेज होने लगी बिटी नंदिनी कहा हो? बिटी अरी गुरु देव आये आये मेरी सोभाग्ये है आप आये आये अंदर आये आपकी पैरों के धूल से मेरा पूरा घर पवित्र हो गया आप ऐसे अचानक मेरी घर आएंगे में सबने में भी सोच नहीं पाई इसलिए मैं सब कुछ बंदवस्त करके रखी हूँ आपके लिए चार पाई अराम करने की जगह पूजा पाट का समान सारी तैयारी की हूँ हम बहुत अच्छा बंदवस्त किये बिटी में हाथ पैर दोकर आता हूँ तुम मेरे लिए कुछ खाने कर बंदवस्त करो बहुत भूख लगी है मुझे ठीक है गुरुदेप इसनान करने के बाद खौर खाने पीने के बाद गुरुदेप रात में अपने चार पाई पे व इस रहाम किये अच्छा पानी कहां से चू रहा है लग रहा है चंद फूट गया है लग रहा है अहां सो नहीं पाऊंगा कही और जानके सोता हूँ लग रहा है यहां पे पानी नहीं गिरेगा है वो रहा वो अपेक्टिवल है वो ही पे जाके सो जाता हूँ रत वही बिताता हूँ क्या गुरुदेब आप यहां पे क्या बताओ बेटी इतना ठंदा पानी लग रहा है पानी नहीं चूएगा वो रहा एक टेबल देख रहा है यही पे इस हो जाता हूँ आज की रात लेकिन उस घर के उपर तो और दो दो तल्ले हैं लेकिन उसके उपर तो बारिश का बुंद नहीं आया तो फिर देखो देखो अपने लाडले बेटे की हरकत देखो छी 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 मुझे तो शरम के मारे मिट्टी में मिल जाने का मन गर रहा है छी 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 ऐसा लड़का छी नंदू उसे बुलाने गया है आने दो उसको बहुत देर खोजने के बाद लालू का पता चला वो अपने मौसी के घर पे मिला था वो पंधरा दिन तक अपने मौसी के घर पे ही रहा और उधर गुरू देभी वहां पे पंधरा दिन अपनी सेवा जतन कराए और जाने से पहले लालू को माफ कर दिये माजी नविन की पत्नी का क्या-क्या गहना है बहुत कुछ है जुमके कंगन हार और सिताहर सिताहर है इसके पास वो नहीं है कभी देखी पहनते हुए नहीं देखी हो ना हाँ तो फिर सुनिए माजी आज अपना सिताहर पहन के तलाव जाना पानी लाने क्या करूं रहे का तब तो पहनूंगी तो फिर साहब जी को बनाने के लिए बोल दीजिए हाँ ओ क्या सिताहर बना के देंगे वो तो बहुत ही कंजूस है सिताहर बनवा देंगे एक तरीका है मेरे पास बता क्या तरीका है आप अपने पती के पसंद की खाना बना के उनको प्यार से खिलाईए वो ठीक मान जाएंगे ठीक बोल रही है तू अज मैं वही करूंगी स्वामी बहुती दिन से मुझे मास खाने का मन कर रहा है क्या करूं बता ये जर रहा पार्वती और क्या करोगी धर्ती पर तुम्हारे अनेको भक्त हैं जिस किसी को सपना दिखाओ और हासिल करो प्रतेक मनुशे को स्वपने दिखा के मांगना अच्छा नहीं लग रहा है इसलिए मैं सोच रहे हूँ दर दिखा के मांगू टकैती क्या बोले हैं आप नहीं बोल रहा हूँ क्या दर दिखाओगी रोक भे मृतू भे जो तुम्हारी इच्छा लेकिन तुम किसको दर दिखाओगी दिब्वे द्रिष्टी में वही तो ढूंड रही हूँ में वाह इतना बड़ा आयोजन है चावल दाल भुजिया खीर आलुद्दम ठीके ठीके बहुत हो गया खाने बैठी चाचा बैठता हूँ छपपन भोग लेके बैठा है इसी को भै दिखा के मांगूंगी इतने भक्त रहते वे आखिर उसी को क्यूं क्यूं नहीं सुना हूँ नाई का बेटा बहुत चालाख है मेभी कम बुद्धिमा नहीं हो स्वामी वाह वाह इतना स्वाध है एक बाद बताओ लक्षमी नहीं कुछ नहीं बोलो ना लेकिन किन तु क्या लगा रखी हो नहीं मैं बोल रही थी ना मतलब मतलब मुझे न एक सीताहार चाहिए क्या सीताहार सीताहार जी चपन भोग लेके बैठा है इसी से परवंद करूंगी मैं बाप रे बाप मेरे पेट में कितना दर्द हो रहा है लगता है मल ही जाओ अब लक्षमी देखो अरे अरे आपको क्या हो गया अरे ओ बतासी बतासी का है तू इधर आ देख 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 तेरे सहाब जी को क्या हो गया मैं पहले ही बोली थी किसी ताहर मुझे नहीं चाहिए देख सुनके कैसे कैसे करने लगे अरे आपको क्या हो गया अरे लक्षमी मैं मर जा रहा हूँ मुझे बचाओ लक्षमी मुझे बचाओ मा दुरुगा मेरी पती का रक्षा करो मा मेरे सुहाक का रक्सा करो पारवती, अब तुम्हारी मान्स खाने की इच्छा पुर्ण होने वाली है तुम्हारे गोपाल की पीडा समात हो गई सिर्फ मासी क्यों स्वामी, फल मिठाई कुछ नहीं सोचो तो, दो दो भैस अकेले खा पाओगी नहीं, वो तो नहीं सकोंगी मैं उपर से और कंद मूल फल फूल, तुम तो नर प्राणी जैसे लालची हो गई हो नहीं, यह अच्छी बात नहीं है, अब गोपाल को पीडा मुक्त करो ठीक है स्वामी ए मा, दया करो मा, इस बीडा को नहीं सह पा रहा हूं मा किरपा करो मा, दया करो मा, ओ मा, मा इस अरे लक्षमी कहा हो, देखो मेरे पेड का दर्द गायव हो गया, सुनती हो अरे लक्षमी कहा हो, मुझे खाने को दो, मुझे भूग लगी है, लक्षमी तुम कहा हो नहीं, नहीं, आज आपको कुछ नहीं खाना होगा, चुप-चप सोईए ओ, जो बोलता हूँ वही करो, मुझे बहुत भूग लगिये, मुझे खाने को दो, नहीं तो मैं तुम्हारी वह बात नहीं सुनूँगा ठीके, ठीके, देरी हूँ, देरी हूँ, खाने के लिए, आईए, मेरे साथ आईए सही मैं लक्ष्मी, भोजन बहुत स्वाधिष्ट बना था, और क्या बोल रही थी, बोलो तो जरा बोल रही हूँ कि मुझे एक सीताहर बना दीजियेगा ओ, तो यही बात है, लेकिन मेरी भी एक शर्थ है कैसा सर्थ? तो आज रात में गरम गरम पूड़ी और पनीर की सबजी खिलाओगी तो क्यों नहीं खिलाओगी, जरूर खिलाओगी कैसा बड़ा है, बताए नहीं तो सुन्दर अती सुन्दर है, मैं इस हार को पहन के तलाव जाओगी पानी लाने क्या बात है पारवती, तुम्हारे चेहरे से पता चलता है, धर्ती पर प्रलाय आई है यह क्या ठीक हुआ? क्यों? क्या हुआ? गोपाल ठीक हो गया, और इतना दीन भी बीत गया, गोपाल अपने पतनी को सीताहर बना के दिया, और मेरे वक्त क्या हुआ? चमुच, यह गोपाल की बड़ी गलती है, मुझे लगता है गोपाल क्रिश्न चंद्र राय के राज्यकार में व्यस्त रहने के कारण बली की बात भूल गया है भूल नहीं गया है वो, आप भोले भाले हैं, इसलिए सब को आप भोले भाले समझते हैं गोपाल को शर्त की याद दिलाने के लिए मैं नंदी को अभी भेज रहा हूँ ठीक है गोपाल, ओ गोपाल, ओ गोपाल, ओ गोपाल, ओ पौण, पौण, पौण हाँ, अरे बताशी, अरे नकूल, कहा हो तुम लोग, कहा हो जब, जोब एक दाग, बच्चा ये कौन ही ये सुनो, मैं नंदी हूँ, कहलाश पती महेश्वर के पास से आ रहा हूँ दिवादी देव महादेव के शिष्ष है आप, प्रणाम, ए लक्षमी, तुम भी प्रणाम करो हाँ, हाँ, प्रणाम नंदी जी पेट दर्द के समय जो प्रतिग्या किया था, वह भूल गया है क्या वही बाद याद दिलाने के लिए महादेव तुम्हारे पास भेजे है कौन बाद बताए तो यही बाद जो तुम बोले थे, पेट दर्द ठीक होने पर जोड़ा भैस बली दोगे ओ, यहाँ, याद आया, याद आया लेकिन वह तो भैस नहीं, मेश, मेश बली चड़ाओंगा बोला था नहीं, नहीं, यह कैसे हो सकता है, मैं सबस्ट अपने कान चे सुना था ठीके, ठीके, वो तो हमेशा भांगधतूर खाके नसे में रते हैं मैं, मैं तुन अशा नहीं करती हूँ, वह बात तो मैं गोपाल को बोला था गोपाल क्या बोला है, बोल रहा था, पूश में हम लोगों के कान बिल्कुल ठंडे हो जाते हैं अच्छी तरह सुन नहीं पाते, और मा तो जुगों से वर्फ पर निवास करती हैं उनके कान के बारा बज गये हैं, बोला था मेश और सुनी थी भैश ठीक है ठीक है, तुम अभी जाओ, जो आग्या हो अरे तुम्हें भी कहता हो बार्वतली, अधिक लालाच अच्छा नहीं है भैश के पतले अगर मेश देता है, तो इसमें चिलाने की क्या बात है शान्ती से तपस्या भी नहीं करने दोगी क्या ठीक है, आप कीजी अपना तपस्या, मैं चलती हूँ प्रडा मा ब्रेंगी, क्या बात है मा, मैं सुना था की, धर्ती वाला गो बाल आपको दो भैस बली देने के लिए कहा था कब तक देगा मा, मैं भी थोड़ा परसाद पा जाता मा, और क्या बेटा भींगी, वो भैस नहीं मेस था अरे मेस भैस जो भी हो, कब देगा पता नहीं, समय नहीं बताया तो जाकर मैं सही समय पता करूँ मा जाना है तो जाओ, मगर ध्यान रखना महादेव को पता ना चले आप बिलकुल निश्चिंद रहिए, मैं बाबा को अभी अभी एक जिलम भर कर दे आया समाब धोने के पहले ही मैं कवर लेकर वापाद आ जाऊँगा गुबाल, ओ गुबाल, कौन, कौन है आप? मैं भिंजी, शीव कार दूसरा परधान सिस्य, प्रणाम देव महराज, दोनों में इस कब बली दोगे बोलो तो सुनिये देव महराज, उन दोनों की उम्र हो गई है, चर्बी वाला मांच खाना ठेक नहीं होगा इसलिए सोचा, मेश के बदले एक जोड़ा हंस बली में दे दूँगा हंस? हंस नहीं समझे, अरे राज हंस, चरक संग्रिता में आप अवस्चे पड़े होंगे कि पक्षी का मांच सुपाच होता है आप देखिये ना, खाना बन गया, थोड़ा बहुत खाकर राज सभा के लिए निकलूँगा और वापस आते समय राज उद्यान से दो हंस चुराक लाऊंगा और अगली आमोश्या मा के लिए बली दे दूँगा हाँ, ठीक है ए क्या है वरिंगी, किसने जंद्र का हंस चुराके मेरे लिए वली देगा हाँ मा, यही तो कहा इन चोरी करना महा पाप है ब्रेंगी, और यह पाप मुझे भी लगेगा नहीं, नहीं, मुझे रोखना पड़ेगा गोपाल को मैं अभी जाओंगी, अभी जाओंगी प्रित्थिभी पर ए क्रिष्ण करुणा सिंधो, दीन बंधो जगत पते गूपेश्वर गोपाल कौन? ए महा मया, पारवती, देवी दूरगा मा, मा, आपके चरणों में इस गोपाल का कोटी कोटी प्रणाम गोपाल, तू कृष्ण चंद्र के हंस चुरा के मेरे लिए वली देने वाला था तू जानता है ना, चोरी करना महा पाप है हाँ मा, प्रिंगी जी को पली की बात बताते समय हमें भी यह बात याद आई थी इसलिए मैं ठीक किया हूँ, चोरी करक नहीं, छमता के अनुसार जो भी होगा आपको जरूर उत्सर्ग करूँगा तो क्या दोगे? रोहू मचली, बरसात के समय पोकर में चारा छोड़ा था इस वर्ष बहुत बड़ी बड़ी हुई है, खा कर देखा हूँ, बहुत स्वादिष्ट है हंस से रोहू मचली? यही चमता है मा, नहीं तो हंस चोरी करके नहीं, नहीं, तो मुझे रोहू मचली ही देना, चोरी मत करना रोहू मचली दूँगा, अना घोड़े का अंडा, का? पारवती स्वामी, परणाम स्वामी सुना तुम्हारा भक्त गोपाल, हंस के बदले तुम्हें मचली खिलाएगा कैसे जाने? ठीक ही समझती हो, बात क्या सत्य है? सत्य है स्वामी कब? अगली आमवश्य को अश्वर डिम्ब खिलाएगा क्यो? उस पिर्थिवी पर देखो पूरे पचास वन मुद्रा है, गिन कर देख लो, गिनने की क्या बात है? आप मुझे कम देंगे, तो फिर मैं चलता हूँ ए क्या मनुश्य इतना चल करते है, इसको सवक सिखाना पड़ेगा चलो, मैं भी तुम्हारे साथ चलूँगा जूटे, छलिया, मुझे हांस से मचली पिले आया, ओभी बेच दिया तू क्या करूँगा मा, क्या करूँगा, तुम्हारी बहुत सोने के हार से खुश्ती साथ साथ लाकर देना पड़ा, हार दने के बाद घर में आई शान्ती, नहीं तवाती विपत्ती और अशान्ती क्यों, विपत्ती किसकी? सिर पर सुनार का रिड है, शाष्त्र मले काहे के अगनी कर्ज और शत्रू नहीं रखना चाहिए, आप मेरी मा है सोचा था, आप मेरे दुख को समझेंगी, लेकिन साहुकार मेरा दुख क्या समझेगा मा, बोलो, इसलिए मचली बेच कर ताकि कर्ज चुका लो, हाँ मा, अब क्या देगा मुझे? संध्या तो होने वाली है, और थोड़ी देर प्रक्तिच्छा किजिए, कुछ दिर बाद देंगू मच्छड आएंगे, सोचता हूँ दो बड़े देंगू मच्छड पकड कर आपके लिए आज ही बली दे दूँगा मच्छली से मच्छड पे उतराया, ठीक है वही देना, तु अपनी बात याद रखना, मैं उसी से प्रसन होंगी उसके बाद भी एक समस्या है, क्या समस्या? जीवित मच्छड तो मैं पकड नहीं पाऊँगा, अगर पकडने लगूँ तो घर बाहर चारो और उतल पुतल मच जाएगी बली मैं नहीं दे पाऊँगा, उससे अच्छा है आप दरसन चक्र से दो मच्छडों को मार कर मेरे नाम से बली ले लेंगी और क्या कहूं मा आपके लिए बताईए उसके बाद? उसके बाद क्या? आप लोग कैलास रापस जाएगे और मैं भी घर चलूँ हाँ? ए ना है